दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है उनके लिए जो साइट इंजीनियर है, परसोई Civil इंजीनियर है, या कोई भी अपनी घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहा है। तो ये वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ
जुड़ाई का काम बोल लो, जिसको चनाई का काम बोल लो, उसमें आपको चेक लिस्ट क्या मतलब क्या क्या चेक करना होता है, क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एज ए सिविल इंजीनियर आपकी, कि क्या क्या देखना है उसमें, वो सब चीज़ें मैं आज आपको बताने वाला हूँ। इस पर एक वीडियो मेरी पहले आ चुकी है जिसमें मैंने चेक लिस्ट में सब बताया था कि पूरा हमें क्या क्या देखना होता है, लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें जोड़ूंगा जो आपको ऐसे नॉर्मल वीडियोस में नहीं मिलेगी। बेसिक आपको सब बता देंगे कि ये ये करना है, ये ये चेक करना है, लेकिन आज की वीडियो में का, आ, कुछ नया आपके लिए रहने वाला है। तो कंप्लीट वीडियो देखना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पे आपको मतलब एग्जीक्यूशन की स्किल्स, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग सब कुछ इस चैनल पे आपको मिलता रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं।
देखो, जैसे आपकी साइट पे या घर पे ब्रिक आती है सबसे पहले तो उसकी क्वालिटी चेक की तो मैं वीडियोस दो चाल डाल चुका हूँ। बिना लेबोरेटरी के आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपकी ब्रिक की क्वालिटी कैसी है, सब डिस्क्रिप्शन में वीडियो में डाल दूंगा। जो भी मैं नाम लूँगा कि मैं वीडियो बना चुका हूँ वो वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं है। पहले ये वीडियो देख लेना। तो आ, वो टेस्ट आपको करना है, बेसिक टेस्ट आपको आ, रखने हैं। और अगर मैं बताऊँ, अगर ब्रिक आपकी वहाँ आई, जब भी ब्रिक आपको यूज़ करनी है
तो ब्रिक को एटलीस्ट एक से दो घंटा पानी मारता रहो लगातार। ऐसे तो उसको 24 घंटे पानी में डुबा के रखना होता है, लेकिन वो तो कोई करता नहीं और पॉसिबल नहीं होता है। तो लेकिन उसको पहले क्योर कर लेना है, पानी उस पर छांटते रहना है एक दो घंटे तक। जब एक बार ये हो जाए उसके बाद क्या करना है, जब भी आप जोड़ाई करने या Brick वर्क करने जाओ तो आपको जिस एरिया में करना है वो नीट एंड क्लीन हो और आपकी Brick वर्क स्टार्ट कर देना है। और अगर मैं अभी ब्रिक हो गया, दूसरी चीज़ हमारी आती है सैंड। सैंड की क्वालिटी कैसे, उसमें भी टेस्ट होते हैं, सिल्ट नहीं होनी चाहिए और उसमें आ, उसको प्रॉपर से छाना होना चाहिए। तो ये चीज़ें आपको पहले ही चेक कर देनी है। ये मैं मटेरियल की क्वालिटी की बात की। अभी हम बढ़ते हैं Brick वर्क की तरफ। जो सामने आप आ, देख रहे हो Brick वर्क जो हो रहा है वो है हमारा फ्लेमिश बॉन्ड, हम इसे कर रहे हैं, जिसमें हमारा क्या होता है, अल्टरनेट एक स्ट्रेचर का कोर्स लगता है, एक हेडर का कोर्स लगता है। जो लंबाई होती है, लंबाई में ब्रिक, उसे हम स्ट्रेचर बोलते हैं, और जो ऐसे तिरछी रखी जाती है उसे हम हेडर का कोर्स बोलते हैं। ये होती है हमारी फ्लेमिश बॉन्ड। इंग्लिश बॉन्ड क्या हो गई, मतलब एक लेयर पूरी स्ट्रेचर की, एक हेडर की, फिर स्ट्रेचर की, ऐसे वैसे वो किया जाता है। तो यहाँ हम फ्लेमिश बॉन्ड कर रहे हैं। तो दूसरी चीज़ आपको जो as a site engineer check करनी है, जो जॉइंट बनता है वो हमेशा कितना होना चाहिए, 10 एम एम जॉइंट रहना चाहिए। मतलब जैसे आप सामने देख रहे हो ब्रिक के बीच में जो माल भरा गया है, जो जॉइंट बनाया गया है, वो 10 एम एम होना चाहिए और प्रॉपर रैग्ड होना चाहिए। जैसे सामने देख रहे हो प्रॉपर रैग्ड है, और रैग्ड भी कितना, 15 एम एम अंदर होना ही होना चाहिए। एक करने का आ, क्या पर्पस है, ये पर्पस है जब आप प्लास्टर चढ़ाओगे इस पर तो ये प्रॉपर से दोनों में बॉन्ड बन जाएगी, प्लास्टर में क्रैक नहीं दिखेंगे और वो नीचे गिरेगा नहीं पपड़ी बन के। ये चीज़ इसलिए काम आती है।
अगली चीज़ जो आपको Brick वर्क में चेक करनी है तो वो करनी है आपको, मतलब मैक्सिमम जब Brick वर्क हो रहा हो तो उसकी जो हाइट हो वो एक से डेढ़ मीटर से ज़्यादा नहीं करनी है दिन में। अगर एक से डेढ़ मीटर ज़्यादा करते हैं तो वो गिरने के चांसेस भी हो जाते हैं और I S code या ऐसे भी आपको अलो नहीं करना है उसको। और जैसे ही एक डेढ़ मीटर हो आपको बैंड प्रोवाइड करना है। नौ इंच की वॉल है वहाँ बैंड, जो पार्टीशन वॉल है ना उसमें आपको बैंड मस्ट प्रोवाइड करना ही करना है। अगर नौ इंच की वॉल में बैंड नहीं प्रोवाइड करोगे गिरने के चांसेस हो जाते हैं, क्रैक के चांसेस हो जाते हैं। और बैंड क्या है, सामने आप देख रहे हो कि मतलब एक कंक्रीट की लेयर डाली जाती है चार इंच की और अंदर उसके दो सरिया आठ या दस एम एम के डाल दिए जाते हैं कि प्रॉपर वो रहे, उसमें कंक्रीट में भी क्रैक नहीं आए, ठीक है। और जो हमारी नौ इंच की होती है वहाँ आपको लिंटल मस्ट प्रोवाइड करना ही करना है। दरवाज़ों के ऊपर तो लिंटल प्रोवाइड करना ही करना है, लेकिन ऐसे भी आपको लिंटल प्रोवाइड करना ही करना है। चौबीस सौ एम एम पे नीचे से अगर एफ एफ एल लेवल है वहाँ से चौबीस सौ एम एम पे आपको लिंटल प्रोवाइड कर देना है। फिर हम बात करते हैं, मेरे को काफ़ी पूछ रहे थे लोग, कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर क्यूरिंग करनी है, ठंडी में भी क्यूरिंग करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, क्योंकि एक आ, हमें WhatsApp पे क्वेश्चन भी आया था कि सर मैंने क्यूरिंग की और दीवार गिर गई। ऐसा कुछ नहीं है, क्यूरिंग से कोई इशू नहीं है। उसमें प्रॉपर से अगर मोटार यूज़ नहीं किया होगा तो वो इशू हो सकता है। क्यूरिंग से, क्यूरिंग आपको मस्ट करनी ही करनी है। अगर आपका टेम्परेचर वहाँ पाँच डिग्री से ऊपर है, पाँच डिग्री से चालीस डिग्री, तो आपको मिनिमम सात दिन आपको क्यूरिंग करनी ही करनी है, ये हमेशा ध्यान रखना। और अगर आप रेशो उसमें यूज़ कर रहे हो वन रेशो सिक्स या वन रेशो एट, तो उसमें सात दिन। अगर आप ratio high mortar ratio use कर रहे हो, वन रेशो फोर का रेशो यूज़ कर रहे हो, तो दस दिन आपको मिनिमम क्यूरिंग करनी ही करनी है, ये हमेशा याद रखना। और जो कोई आपको मना करे कि ठंडी में क्यूरिंग नहीं करनी है तो वो गलत है, आपको क्यूरिंग करनी पड़ेगी सात दिन तक, ठीक है। ये रखो, मतलब जो स्पैन ज़्यादा ले लो, मतलब एक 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 बार क्यूरिंग की तीन चार घंटे का ले लो कि तब तक ब्रिक वेट है कि नहीं। अगर ब्रिक सूखने लगी है तो फिर से क्यूरिंग उसको चाहिए नहीं, क्योंकि जो सीमेंट होता है उसको हाइड्रेशन के लिए पानी चाहिए ही चाहिए, तो इसके लिए क्यूरिंग मस्ट है। अभी अगली बात करते हैं हम क्रैक्स। मेरे को पूछा जाता है कि सर क्रैक्स आ जाते हैं, जैसे हम Brick वर्क करते हैं या ब्लॉक वर्क करते हैं तो क्रैक्स आ जाते हैं, तो क्रैक्स क्यों आते हैं? तो जो मेनली क्रैक्स कहाँ कहाँ आते हैं, दो टाइप के जॉइंट्स पे। एक तो आपका जो कॉलम के साथ जॉइंट होता है उसमें क्रैक देखने को आपको मिलता है, जैसे सामने आप देख रहे हो तो यहाँ आपको क्रैक देखने को मिलेगा। तो इसमें क्या करना है, जब भी आप जुड़ाई कराओ, Brick वर्क करवाओ, पहले तो उसको अच्छे से हॉकिंग कर लो, टाचा मार लो, मतलब उसमें खड्डे खड्डे डाल दो कि एक प्रॉपर से जॉइंट बने दोनों चीज़ों में। और जैसे ही कॉलम और ब्रिक का आप जॉइंट बनाने जा रहे हो, पहले एक स्लरी बना के कॉलम पे लगा दो और उसमें कट बना दो कि मतलब एक रफ सरफेस बन जाए, फिर माल लगा के Brick वर्क उसमें जोड़ोगे तो क्रैक्स के चांसेस यहाँ कम हो जाते हैं। फिर और ज़्यादा कम करने के लिए हम क्या करते हैं, दो जहाँ भी जॉइंट आता है कंक्रीट और ब्रिक का, वहाँ हम मुर्गा जाली या वायर मैश जिसे हम बोलते हैं वो लगा देते हैं प्रॉपर से, और जब उसके ऊपर प्लास्टर होगा तो आपको क्रैक देखने को नहीं मिलेगा।
दूसरी चीज़, जहाँ हमारी देखो Brick work चल रहा होता है और फ्यूचर में उधर Brick work हम छोड़ देते हैं तो थोड़े टाइम बाद उधर नया स्ट्रक्चर बना होता है, तो आपको क्या करना है, अल्टरनेट वहाँ Brick work लगाना है कि जब आप दूसरी Brick work करो तो वो प्रॉपर से दोनों में जॉइंट बने। जैसे आप सामने देख रहे हो, ऐसे में आपको जॉइंट बनाना ही बनाना है, ठीक है, ये चीज़। और अभी मैं बात करूँ साइट इंजीनियर को और क्या चेक करना है, तो एक तो प्लम बॉब तो आपको चेक ही करना ही करना है कि वो पूरी वर्टिकलिटी उसकी सही है कि नहीं, क्योंकि अगर वो वर्टिकल पूरा प्रॉपर से नहीं होगा, फ्यूचर में लोड पड़ेगा तो वहाँ क्लैप्स होने के, क्रैक होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। तो वो चीज़ आपको प्लम बॉब से चेक करती रहनी है। दूसरी चीज़ आपको क्या चेक करना है, वो तो एज ए साइट इंजीनियर आपको तो ये मस्ट चेक करना ही कहीं ड्राइंग के हिसाब से काम हो रहा है नहीं हो रहा है। जैसा ड्राइंग में मेंशन किया कि यहाँ दीवार आनी चाहिए, वो तो आ रही आ रही नहीं आ रही है। और बाकी जो भी Brick work होगा वो लाइन में होना चाहिए। अगर लाइन में नहीं हुआ ना तो बाद में क्या दिक्कत आएगी, जब प्लास्टर हम उस पर चढ़ाने जाएंगे, प्लास्टर करने जाएंगे, तो उसमें कई जगह ज़्यादा प्लास्टर आएगा, कई जगह कम प्लास्टर आएगा, तो वो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। जहाँ ज़्यादा आएगा वहाँ क्रैक्स के चांसेस हो जाएंगे, जहाँ कम आएगा वहाँ ब्रिक लॉस के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं और कई बार तो काफ़ी ज़्यादा मटेरियल भी वेस्ट हो जाता है। तो ये चीज़ तो मस्ट चेक करनी करनी है, ठीक है। ये कुछ बेसिक पॉइंट्स है, इस पर सीरीज़ कंटिन्यू रहेगी हमारी प्रैक्टिकल सीरीज़। एक दो वीडियो और ब्रिक पे लाऊंगा मैं, उसमें और चीज़ें ऐड करूंगा, तो उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ। और जॉब्स के लिए आपके लिए नया चैनल क्रिएट किया है और काफ़ी अच्छा रिस्पांस दे रहे हो आप, काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं हमारे साथ और काफ़ी लोग जॉब्स के लिए अप्लाई भी कर रहे हैं। तो आप भी जाके जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ, क्लिक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और उसमें 20 से 25 जॉब्स हम अपलोड कर चुके हैं और कंटिन्यू आती रहेंगी। और ये इस पे जो वीडियोस मैंने कहा चेकलिस्ट पे बनाई हुई हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ और ये चेकलिस्ट आपको हमारी website civil site visit dot com पर भी मिल जाएंगी, जाके वो भी आप देख सकते हो। और उसमें काफ़ी चीज़ें हैं, जॉब्स के लिंक है, स्पेसिफिकेशन है, IS code है, ब्लॉग्स हैं, इंटरव्यू क्वेश्चन है, काफ़ी चीज़ें हैं, वो भी जाके विजिट करो। Thank you guys.